दोस्तो अगर आपके बच्चे और आप बर्गर खाना पसंद करते हैं तो यह जो रेस्पी आपके लिए एकदम पर्फेक्ट है आज मैं आपको सूजी का बहुती बढ़िया बर्गर बनाना बताऊंगी इस बर्गर की खास बात ये है कि ये बिना मैंदे की तयार किया गया है तो चलिए बिना मैंदे का इस्तिमाल करें बर्गर बनाना हम शुरू करते हैं बर्गर बनाने के लिए एक बावल में डालेंगे हम डेड़ कप सूजी और डालेंगे हम आदा कप दही और साथी साथ हम डालेंगे यहाँ पर एक कप पानी आदा चम्मच नमक और हमें सबको अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद सूजी को रख देना है हमें बाद सूजी यहां पर हमारी अच्छे से फूल गई है और आप देख सकते हैं यह जो सूजी है एकदम ठेक है तो हम इसमें एक कप पानी और डालेंगे और पानी को अच्छे से मिला लेंगे और मिलाते हुए हम अच्छे से बैटर त्यार कर लेंगे बैटर को रख देंगे हम साइड में और अब करेंगे स्टीमर तयार तो एक कढ़ाई में मैंने एक ग्लस पानी डाला है और कढ़ाई में मैंने इस तरीकी का स्टेंड रग दिया है गैस को करेंगे हम और पानी को हम उबलने के लिए छोड़ देंगे और कड़ाई को हम साथ में कवर भी कर देंगे नेक्स प्रोसेस में मैंने हाँ पर लिए है चार स्टील की कटोरियां और कटोरियों को करेंगे हम तेल से अच्छे से ग्रीस ग्रीस करने से जब हम इसमें बर्गर बनाएंगे वो स्टीम होके बाहर निकलेगा तो आसानी से कटोरियों से बाहर आ जाएगा अब हम तयार किये हुए बैटर में डालेंगे एक चम्मच रेगुलर इनो और इनो डालने के बाद इनो को हमें बैटर में अच्छे से चलाते हुए मिला लेना है तो इसको मैं बहुत ज़्यादा देर तक नहीं मिक्स करना है तो यहाँ पर यह जो बैटर बनके तयार हो गया है आप यहाँ देख सकते हैं कितने सारे इसमें बबस दिख रहे हैं तो बैटर को हम कटोरियों में डाल लेंगे कटोरियों को मैंने यहाप पर पूरा नहीं भरा है आदा आदा भरा है और अब हम इन कटोरियों को रख देंगे तैयार किये हुए स्टीमर में और कवर करके लगभग 20 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए हम इनको छोड़ देंगे 20 मिनट हो गए हैं तो चलिए अपने बर्गर को हम चेक कर लेते हैं बर्गर को चेक करने के लिए बर्गर के अंदर हम इस तरीके से चाकू को डालेंगे और बहार निकालेंगे तो आप देख सकते हैं कि चाकू यहाँ पर एकदम क्लीन है इसका मतलब है कि बर्गर हमारा अच्छे से स्टीम हो गया है अब लिया है मैंने एक बाउल और बाउल में डाला है मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज के उबले हुए आलू और आलू को मैश कर लिया है और आलू के साथ ही हम डालेंगे दो चम्मच कॉन फ्लोर, आदा चम्मच नमक, एक चथाई चम्मच जीरा, आदा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथी साथ डालेंगे आदा चम्मच अमचुर पाउडर और सारी चीजों को हमें अच्छे से मिला लेना है मिक्चर में से लेंगे हम थोड़ा सा पोशन और हातों की मदद से दबाते हुए करेंगे इस पोशन की हम गोल-गोल टिक्की बना के तयार तो यह यहाँ पर टिक्की होगे यह बन की तयार और इसी तरीके से सारी टिक्की बना के मैंने तयार कर ली है अब लिया है मैंने यहाँ पर एक पैन और पैन में डाला है मैंने आदा कप तेल और तेल को कर लिया है अच्छे से गरम गरम तेल में हम रखेंगे अपनी तयार की हुई टिक्की और इन टिक्कियों को करेंगे हम शेलो फ्राय तो टिक्कियों को हम यहाँ पर दोनों तरब से पलट तीव अच्छे से शेलो फ्राइ कर लेंगे ठीकिया यहां पर हमारी अच्छे से फ्राइ हो गई है तो इनको निकाल लेंगे हम तेल से बाहर और यहां पर यह जो हमने बर्गर तयार किया है यह भी ठंडा हो गया है तो इसको हम कटोरियों से बाहर निकाल लेंगे यह द बर्गर को बीज से चाकू की मदद से काट लेना है बर्गर काटने के बाद बर्गर के एक साइड में लगाएंगे हम टामेटो hap और एक साइड में लगाएंगे हम मैयोनीज दोनों को हम अच्छे से बर्गर के उपर फैला लेंगे और अब हम इसके उपर रखेंगे तयार की हुई आलू की टिक्की और टिक्की रखने के बाद बर्गर को हम इस तरीकी से बंद कर देंगे अब लिया है मैंने हाँ पर पैन और पैन को करेंगे हम घी से अच्छे से ग्रीस गी से अच्छे से ग्रीस करने के बाद इसमें रख देंगे हम तयार की हुए बर्गर को बर्गर को हमें यहाँ पर दोनों तरब से अच्छे से से शेक लेना है तो थोड़ा सा घी हम बर्गर के उपर भी लगाएंगे और बर्गर को पलटते हुए दोनों तरब से हम अच्छे से सिख लेंगे बर्गर यहाँ पर हमारा दोनों तरब से अच्छे से सिख गया है इसको हम निकाल लेंगे आप चाहे तो बर्गर के अंदर टमाटर और प्याज को भी काटके लगा सकते हैं पर यहाँ पर मैंने ये आलू टिक की बर्गर बनाया है तो मैंने प्याज टमाटर का इस्तिमाल नहीं किया है और दोस्तों ये हो गया है हमारा बर्गर खाने के लिए तैयार